उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार को महाकुंभ 2025 की तैयारियों का जायजा लेने प्रयागराज पहुंचे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने महाकुंभ के प्रतीक चिन्ह, लोगो का अनावरण किया। योगी ने मंत्री स्वतंत्र देव सिंह, मंत्री राकेश सचान और मंत्री नंदगोपाल गुप्ता नंदी के साथ स्पेशल बोट से संगम का निरीक्षण किया। करीब एक घंटे तक उन्होंने विभिन्न कार्यों का जायजा लिया और घाटों की स्थिति देखी, साथ ही कुंभ को लेकर चल रहे निर्माण कार्यों का जायजा लिया। संगम नगरी में महाकुंभ की तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे मुख्यमंत्री ने सर्वप्रथम मां गंगा की विधिवत पूजा अर्चना की। इसके बाद श्री बड़े हनुमान जी के दरबार में दर्शन पूजन किया। मंदिर पहुंचने पर महंत बलवीर गिरी ने मुख्यमंत्री का स्वागत किया। इसके बाद मुख्यमंत्री ने वैदिक मंत्रोच्चार के बीच हनुमान जी की पूजा अर्चना की और आरती उतारी। तत्पश्चात मुख्यमंत्री योगी वीआईपी घाट से स्पेशल बोट द्वारा संगम निरीक्षण के लिए निकल गए। मंगलाचरण और स्वस्तिवाचन के साथ परेड मैदान में मुख्यमंत्री के साथ साधु संतों की महाकुंभ मेले की तैयारी को लेकर बैठक शुरू हो गई। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष और महामंत्री समेत अन्य पदाधिकारियों और प्रमुख साधु संतों का स्वागत अभिनंदन किया गया। महाकुंभ की तैयारी के लिए तेरह अखाड़े के साथ दंडीवाड़ा, आचार्यवाड़ा, प्रयागवाल सभा तीर्थ पुरोहितों के अलावा बैरागी, सन्यासी, वैष्णव संतों के प्रमुख पीठाधीश्वर मुख्यमंत्री की बैठक में भाग लेने के लिए पहुंचे हैं। इनके अलावा खास चौक के भी संत अपने पूरे जमात के साथ पहुंचे हैं। अखाड़ा परिषद के पदाधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री मुलाकात भी करेंगे। इसके बाद मुख्यमंत्री ने महाकुंभ के प्रतीक चिन्ह, लोगो का अनावरण किया। इस मौके पर उन्होंने वेबसाइट और ऐप भी लॉन्च किए।